आज हम डिस्कस करने वाले हैं जीटीए सर्विस के बारे में, गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी सर्विस के बारे में, जिसका हम हेल्प लेते हैं गुड्स की मूवमेंट करने के लिए। तो गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे जो रूल्स एंड रेगुलेशन चेंज करती रहती हैं जीटीए से रिलेटेड। मैंने प्रीवियस भी वीडियोस अपलोड किए हैं जीटीए से रिलेटेड, अगर आपने मुझे फॉलो किया होगा तो आप जानते होंगे, अदरवाइज़ इस वीडियो में सारी चीज़ें मैं समअप कर दूंगी कि जीटीए से रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, प्रीवियस गवर्नमेंट ने कुछ रूल एंड रेगुलेशन बनाए थे, उसमें जीटीए के लिए गवर्नमेंट ने आरसीएम एंड एफसीएम, आरसीएम होता है रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म, एफसीएम होता है forward charge mechanism. Reverse charge RCM के अंदर में क्या होता है, जीटीए जो है अपने इनवाइसेस के ऊपर टैक्स अप्लाई नहीं करती है। आरसीएम के अंडर में जो रिसिपिएंट होता है, जो जीटीए की सर्विस को लेता है, उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है गवर्नमेंट को टैक्स पे कराने की। सेकेंड हो गया एफसीएम। एफसीएम में क्या होता है, फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म। इसमें जो होता है जीटीए जो गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी है वो अपने इनवाइसेस पे टैक्स अप्लाई करती हैं एंड हमें देती हैं। तो उसमें दो होता है, एफसीएम में जीटीए टैक्स अप्लाई करती है, आरसीएम में टैक्स अप्लाई नहीं करती है, जो रिसिपिएंट होता है उसको टैक्स अप्लाई करना होता है। तो दो ऑप्शन होते हैं गुड ट्रांसपोर्ट एजेंसी के पास, या तो वो आरसीएम ऑप्ट कर सकते हैं या फिर वो एफसीएम ऑप्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने एनेक्सर बी लेके आए हैं, जिसमें कि ये ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किया जाएगा जीएसटी portal पे एंड ये ऑनलाइन ऑप्शन ओपन हो गया है। कैसे आपको फिल करना है इसी वीडियो में आगे चल के मैं बताने वाली हूँ। अगर आप गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी हैं और अगर आप अपने सपोज़ कीजिए आपने प्रीवियस ईयर में या फिर एग्जिस्टिंग ईयर में एफसीएम की सर्विस ली है, आप उसको चेंज करना चाहते हैं, आप आरसीएम की सर्विस को ऑप्ट करना चाहते हैं, तो ये फॉर्म फिलअप करके आप कर सकते हैं। बट जब आप ये आरसीएम का सर्विस छोड़ के अगर एफसीएम लेते हैं तो वो पूरे एक साल के लिए हो जाता है, आप बीच में इस सर्विस को चेंज नहीं कर सकते। अगर आपने आरसीएम लिया है तो पूरे वन ईयर्स तक आपको आरसीएम के अंडर में वर्क करना होगा। अगर आपने एफसीएम लिया है तो आपको एफसीएम के अंडर में वर्क करना होगा। फॉर्म फिलअप करना है, एनेक्सर बी करना है, कैसे करना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। तो ये आरसीएम से रिलेटेड वीडियोस जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की हैं, I hope ये वीडियो आप सभी लोग को अच्छी लगी होंगी एंड समझ में भी आई होंगी। तो चलिए अभी देख लेते हैं कि एनेक्सर बी जो फॉर्म है वो आपको कैसे ऑनलाइन फिलअप करना है।
सबसे पहले portal को लॉगिन कर लीजिए। उसके बाद सर्विसेज के अंडर में आपको यहाँ पे यूज़र सर्विसेज शो हो रहा है। यहाँ पे आप नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पे opting forward charges payment by GTA Annexure B, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको शो होगा तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए एक पॉपअप ओपन होके आ जाएगा। If you are providing a goods transport agency GTA services and wish to opt for payment of tax on forward charge mechanism, please click on proceed button और click on go to dashboard button to redirect to the dashboard page. तो यहाँ पे अगर आपको करना है, अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। अगर नहीं करना चाहते तो गो टू डैशबोर्ड पे करेंगे तो आप डैशबोर्ड पे चले जाएंगे। तो जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पे फाइनेंशियल ईयर का ऑप्शन आएगा, वो आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करते ही नीचे आप ड्रैग डाउन करेंगे तो प्रोसीड आपको ऑप्शन शो होगा, तो उस पर आपको क्लिक करना है। एक एग्री एंड डिसएग्री का जो ऑप्शन आता है आपको पता है, छोटा सा बॉक्स होता है, उस पर आपको टिक करके उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करना होता है। एंड जो आपका जो सर्विस है वो चेंज हो जाएगा, ऑप्ट हो जाएगा। Next financial year thirty first of March के बाद का जो फाइनेंशियल ईयर चलेगा वो पूरे वन ईयर तक जो भी आप ऑप्ट करेंगे, आरसीएम करेंगे या फिर आप एफसीएम करेंगे, तो उन दोनों में से जो भी आप चूज़ करेंगे वो पूरे ईयर वो चलेगा। उसके बाद अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप नेक्स्ट ईयर के लिए चेंज कर सकते हैं। तो इस टाइप से आपको एनेक्सर बी फॉर्म जो है वो फिलअप करना है। ये फॉर्म इस टाइप से ओपन हो जाएगा। इस टाइप से आपको कुछ नहीं करना है, वन टू क्लिक में ये फॉर्म जो है वो फिलअप हो जाता है। तो इस टाइप से अगर आप भी ऑप्ट करना चाहते हैं तो ऑप्ट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं।